नमस्ते प्यारे बच्चों, मैं अंबिका शर्मा आज आपकी नवभारती पाठमाला के पाठ चार सही समय पर कविता के आज हम प्रश्न उत्तर और शब्दार्थ करेंगे। आइए आइए बच्चों, आगे चलते हैं हमारी कविता के और ये हमारी पुस्तक है नवभारती भाग दो। कविता है हमारी सही समय पर। एक बार कविता का वाचन करेंगे सभी मेरे साथ। सही समय पर सूरज आता, सही समय ढल जाता है। चंदा भी नित समय से आता, सही समय छिप जाता है। सुबह समय से कलियाँ खिल, खिलती कलियाँ किरण देख मुस्काती हैं। संग पवन के झूम झूम कर नित सुगंध फैलाती हैं। सही समय पर सोता जगता वही स्वस्थ रह पाता है। अपना काम समय पर करता वही सफलता पाता है। ये है हमारी कविता। आप सबने बहुत अच्छे से पढ़ी होगी, इसे याद भी करना है। इस कविता से क्या संदेश मिला हमें? हर काम समय पर करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं हम हमारे पाठ चार के शब्दार्थ। बहुत सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं। देखिए नंबर वन है ढलना। ढलना का मतलब सूरज का छिप जाना। संग, संग का मतलब हाथ। नंबर तीन है किरण, प्रकाश रेखा। तो किरण किसकी होती है? सूर्य की किरण। उसके बाद पवन, पवन का मतलब है हवा। आगे बढ़ते हैं। नंबर पाँच है सुगंध। सुगंध का मतलब खुशबू। नित, नित का रोज। स्वस्थ, तंदुरुस्त, हटे कटे ऐसे हेल्दी। सफलता, कामयाबी। ये मैंने ब्लू टिक इसलिए लगाए हैं ताकि आप सभी को पता रहे मैं कहाँ से पढ़ रही हूँ। सफलता, कामयाबी। आगे बढ़ते हैं हम। अब है हमारे प्रश्न उत्तर। आइए देखिए पहला प्रश्न क्या है हमारा। पहला प्रश्न है, सूरज और चंदा समय से क्या करते हैं? अब इसका उत्तर है, सूरज और चंदा समय से आते जाते हैं, यानी सही समय पर उगते हैं, आते हैं और सही समय पर वो वापस छिप जाते हैं। प्रश्न नंबर दो पर ध्यान देंगे, स्वस्थ कौन रहता है? कौन स्वस्थ रहता है? सही समय पर सोने और जागने वाले ही स्वस्थ रहते हैं। सही समय पर सोने और जागने वाले ही स्वस्थ रहते हैं। आइए प्रश्न नंबर तीन पर चलेंगे।
सफलता किसे मिलती है? सफलता किसे मिलती है? जो अपना काम समय पर करता है, उसे सफलता मिलती है। क्या था प्रश्न? सफलता किसे मिलती है? जो अपना काम समय पर करता है, उसे सफलता मिलती है। नंबर चार है, प्रश्न नंबर फोर है हमारा, मिलते जुलते शब्दों का मिलान कीजिए। तो देखिए, इसको आपको मैचअप करना है। आता, जाता, कविता, सविता, अपना, सपना, नित, हित। ठीक है, ये हमारे हो गए मिलते जुलते शब्दों का मिलान, राइमिंग वर्ड्स। आज के लिए इतना ही। सुंदर हस्तलेखन से आप अपना काम करेंगे। नमस्ते, धन्यवाद सभी को।